नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। sanskriti IAS के वीकली करंट अफेयर सीरीज में आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज के अंतर्गत आज के एपिसोड में जिस टॉपिक की हम चर्चा करने वाले हैं वो है Geography, Environment और Ecology. इससे जुड़े हुए अगर बात करें जो भी मुख्य समाचार हैं जो न्यूज में रहे हैं उन पर हम संक्षिप्त रूप से बात करेंगे। और मूल रूप से ये जो न्यूज़ होगी ये इसी हफ्ते यानी 15 से लेकर 21 सितंबर 2024 के बीच में जो महत्वपूर्ण रूप से सुर्खियों में रही हैं उन्हीं पर हम बात करेंगे। किन किन न्यूज़ की हम चर्चा करने वाले हैं वो आपके सामने है, ये न्यूज़ है और इन पर हम एक एक करके चर्चा करेंगे। चलिए सबसे पहली न्यूज़ लेते हैं। पहली न्यूज़ क्या है? Veli-Akkulam झील से जुड़ा हुआ ये न्यूज़ है, इस पर हम चर्चा करेंगे कि आखिर ये झील क्यों चर्चा में है। तो हाल ही में देखें तो केरल जो विश्वविद्यालय है इसके जो शोधकर्ता हैं उन्होंने एक नए अध्ययन किए हैं, एक रिसर्च किया है कहें तो इस पर शोध किया है जिसमें Veli-Akkulam जो झील है इसमें ये कहा गया है कि यहाँ पर इस झील में आक्रामक जो प्रजातियाँ हैं उनके कारण से इस झील से संबंधित जो महत्वपूर्ण पारिस्थितिकी क्षरण है वो देखने को मिला है। जब से ये शोध के कह सकते हैं रिजल्ट आए हैं तब से ये झील चर्चा का विषय बनी हुई है। चलिए और कुछ महत्वपूर्ण बातों की चर्चा कर लेते हैं। इस शोध में पारिस्थितिकी दक्षता एवं खाद्य जाल संरचना का आकलन करने के लिए भी इकोपैथ मॉडल का उपयोग किया गया है। इसमें पिछले तीन दशकों में झील की जो पोषण स्थिति है उस पर खासतौर पे रिपोर्ट बनाई गई है, डेटा कलेक्ट किए गए हैं। खाद्य जाल जो होता है, जो फूड चेन होता है, फूड वेब होता है, इसके अलावा इसमें नाटकीय बदलाव देखने को मिले हैं। इसमें खास तौर पे जो चेंज नहीं होना चाहिए वो बदलाव देखने को मिले हैं। अध्ययन के अनुसार अगर बात करें तो Veli-Akkulam झील की स्वदेशी जो जलीय प्रजातियां हैं वो खास तौर पे संकट में हैं, उनकी मात्रा में, उनकी विविधता में कमी देखने को मिली है और आक्रामक प्रजातियों में वृद्धि हुई है। इसी कारण से कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो मूल रूप से जो मूल यहाँ पर देसी प्रजातियां हैं अगर वो संकट में है, इससे यहाँ का जो पूरा इकोसिस्टम है झील का वो प्रभावित हो सकता है। और यहाँ पर मूल रूप से यही बात कही जा रही है कि झील में क्षरण जैसी समस्या देखने को मिली है। थोड़ा सा इस झील के बारे में हम अब देख लेते हैं। झील का संबंध भारत के किस राज्य से है, तो इसका झील का जो संबंध है वो केरल राज्य से है। और केरल राज्य में आएंगे तो इसके दक्षिण पश्चिम तट पर क्या है कि ये झील आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर बात करें तो ये अपने पश्चिमी किनारे पर रेत की पट्टी के द्वारा अरब सागर से अलग होती है। अगर तट पे ही है और इस कारण से क्या है कि बीच में अगर देखेंगे तो तटीय क्षेत्र में पूरा सैंड का कह सकते हैं एक बेल्ट देखने को मिलेगा, जिसके द्वारा क्या है कि ये अरेबियन सी से कटी हुई है।
इसके अलावा मानसून के दौरान समुद्र से क्या होती है, ये जुड़ जाती है। जब वर्षा होती है वहाँ पर सतह पर वर्षा का कह सकते हैं कि जो जल है वो अधिक होने के कारण ये पूरी तरह से लबालब होने से ये अरब सागर से मिल जाती है। फिर जब मानसून का समय ख़त्म होता है फिर क्या है कि यहाँ पर रेत की एक पट्टी हो जाती है और ये फिर अरब सागर से कट जाती है। बेलू अकलम जो झील है इसके दो भाग हैं, एक बांध के द्वारा अलग है और इस झील का जो पश्चिम वाला भाग है ये समुद्र की ओर है जो बेली झील का निर्माण करता है, जबकि उत्तर पूर्वी जो इसका भाग है वो क्या करता है, अकलम झील का निर्माण करता है, या अकलम झील के नाम से ये जाना जाता है। तो ये हमने देख लिया। अब अगला जो टॉपिक है उस पर चर्चा कर लेते हैं। ये है क्षुद्र ग्रह 2024 या 2024 PT-5, इस नाम से ये जो ग्रह है क्षुद्र ग्रह है, ये ग्रह नहीं क्षुद्र ग्रह है, इसकी खास तौर पे चर्चा देखने को मिली, जिसके संदर्भ में ये कहा गया कि एक मिनी मून की खोज हुई है और ये न्यूज़ काफ़ी चर्चा में थी, लोग बड़ा ही इसकी न्यूज़ को जानने के लिए उत्सुक थे। देखें चर्चा में क्यों थी, तो जो अमेरिकन एस्ट्रोनॉमिकल सोसाइटी है इसके अनुसार क्षुद्र ग्रह 2024 PT-5 29 सितंबर से लेकर 25 नवंबर 2024 तक पृथ्वी का एक चक्कर लगा सकता है। ये न्यूज़ सुनने में आई है और ये अनुमान किसके द्वारा दिया गया है, अमेरिकन एस्ट्रोनॉमिकल जो सोसाइटी है, खास तौर पे अंतरिक्ष से जुड़े हुए जो विभिन्न शोध है वो ये करती है। इसके अत्याधुनिक या कहें तो अधिक धुंधले होने के कारण इस क्षुद्र ग्रह को बिना किसी खास उपकरण के, जैसे टेलीस्कोप हो सकता है, अन्य कह सकते हैं दूर की वस्तु को देखने वाले जो इंस्ट्रूमेंट है उसके बगैर, यानी नंगी आंखों से इस क्षुद्र ग्रह को नहीं देखा जा सकता, क्योंकि क्या है ये अत्यधिक धुंधला है, इस कारण से ये इसकी विशेषता बताई गई है। इसके अलावा अगर बात करें क्षुद्र ग्रह 2024 PT-5 जो है ये मिनी मून यानी 2024 PT-5 क्षुद्र ग्रह को 7 अगस्त को क्षुद्र ग्रह terrestrial impact last alert system के द्वारा देखा गया था। खासतौर पे ये एक कह सकते हैं अंतरिक्ष में जो विभिन्न वस्तुएं हैं उन्हें देखने के लिए एक तंत्र बनाया गया है। पृथ्वी के चारों ओर तिरपन दिनों की अपनी परिक्रमा के दौरान यह एक पूर्ण चक्कर नहीं लगाएगा, ऐसा कुछ कहा गया है। यह पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण प्रभाव से दूर जाने से पहले एक घोड़े की नाल के आकार में कह सकते हैं क्या कर रहा है, ये परिक्रमा कर रहा है। जैसे आप देख सकते हैं ये क्या है कि इसका पाथ है, उसके बारे में ये रिपोर्ट बताई गई है। इसके अलावा मूल जो चर्चा हमें देखने को मिली थी कि मिनी मून के संदर्भ में कहा गया था कि ये पृथ्वी का मिनी मून है और इस कारण से खास चर्चा भी देखने को मिली थी। अब मिनी मून के संदर्भ में देखें कि आखिर मिनी मून होते क्या हैं, तो देखिए कुछ क्षुद्र ग्रह हैं, ये पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण जो प्रभाव होता है उस प्रभाव में अपने प्रक्षेप पथ से क्या होते हैं, विचलित हो जाते हैं।
जहाँ पर ये आगे बढ़ रहे होते हैं। अगर मूल इनका जो पाथ होता है, कह सकते हैं जो रास्ता एक तरह से कहिए, उससे ये भटक जाते हैं और इस भटकने के बाद क्या है कि कुछ समय के लिए ये पृथ्वी का परिक्रमा करते हैं और इन क्षुद्र ग्रहों को ही मिनी मून कहा जाता है, छोटा मून। जैसे क्या है कि जो चंद्रमा है, मून है, वो पृथ्वी की परिक्रमा करता है, ठीक ऐसे ही क्या है कि उसी तर्ज पे ये जो एस्टेरॉयड है या क्षुद्र ग्रह जो है ये क्या करने लगते हैं, कुछ समय के लिए पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं और इसी कारण से इस नेचर के कारण इन्हें मिनी मून कहा जाता है। पृथ्वी अपने गुरुत्वाकर्षण बल से क्षुद्र ग्रहों को अपनी कक्षा में खींचने का प्रयास करती है। ऐसे में जो क्षुद्र ग्रह है ये चंद्रमा के समान हमारे ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाने लगते हैं, इसी कारण से इन्हें मिनी मून कहा जाता है। अगला टॉपिक है, ये है पोर्ट ब्लेयर से कहाँ आपको जाना होगा, तो इसके लिए आपको जाना होगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह क्षेत्र में। यहीं पर जाएंगे तो आपको पोर्ट ब्लेयर देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये राजधानी क्षेत्र है। अब ये हुआ है कि पोर्ट ब्लेयर का नाम बदल दिया गया है, इसका अब नाम श्री विजयपुरम कर दिया गया। इस कारण से खास तौर पे ये चर्चा का विषय बना हुआ है। बात करें तो केंद्र सरकार ने अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह की जो राजधानी पोर्ट ब्लेयर है इसका नाम अब बदल दिया है। क्या कर दिया है? श्री विजयपुरम। ये निर्णय लिया है और अब ये इसका नाम यही होगा। यह निर्णय प्राचीन श्री विजय साम्राज्य की प्रेरणा से लिया गया है। क्षेत्र के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक जो महत्व है उनको और मजबूत करने के लिए क्या है कि ये नाम बदलने का कह सकते हैं सरकार ने इनिशिएटिव लिया है, पहल लिया है, इस कारण से ये चर्चा में है। इसके अलावा थोड़ा सा पोर्ट ब्लेयर के बारे में हम देख लेते हैं। ये वर्तमान समय में अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह है उसकी राजधानी है। और इसके अलावा अगर देखें तो प्राचीन काल से ही जो चोल साम्राज्य है, जो चोल राजवंश है, उसमें ये नौसेना का कह सकते हैं एक केंद्र है। अब नौसेना का केंद्र तो रहेगा ही क्योंकि ये पूरे जल में है, ये द्वीपीय क्षेत्र है। तो यहाँ पर क्या है कि पहले से ही नेवी या पहले जो नौसेना कहा जाता था उसका ये सेंटर रहा है। अगर आज़ादी के समय की बात करें, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने पहली बार यहीं पर तिरंगा फहराया था और इस कारण से खास तौर पे ये चर्चा का विषय भी बना रहा है। यही नहीं, वीर सावरकर को यहाँ स्थित जो सेलुलर जेल पहले था यहीं पर रखा गया था, इस कारण से भी ऐतिहासिक इसका महत्व है। स्वाधीनता जो संग्राम है उस समय अगर बात करें तो प्रमुख जो सेनानी है उनको काला पानी की सजा के रूप में पोर्ट ब्लेयर में रखा जाता था। उस समय इतना कह सकते हैं कि परिवहन के अलग-अलग साधन नहीं विकसित है, इस कारण से जो कह सकते हैं जो अपने देश के स्वतंत्रता सेनानी थे उनको उठाकर जो अंग्रेज थे वो यहाँ पर ले जाकर रख देते थे।
अब यहाँ चूंकि ये क्या होते थे, फंस जाते थे, एक तरह से यहाँ संसाधन नहीं थे और वहाँ से फिर अपने भारत के मुख्य भूमि आने का कोई साधन, कोई परिवहन न होने के कारण ये वहीं फंसे रहते थे। और विषम परिस्थिति में धीरे धीरे क्या है कि इनके सामने जीवन के संकट की भी समस्या देखने को मिलती थी। बहुत सारे जो कह सकते हैं कि अपने देश के सेनानी थे वो यहीं मर जाते थे, इसलिए बड़ा खतरनाक माना जाता था काला पानी की सज़ा। यहाँ पर ले जाकर अंग्रेज इन्हें अलग अलग जो टापू हैं, जो द्वीप थे, वहाँ पर छोड़ देते थे। तो ये बातें थी। इसके अलावा श्री विजय साम्राज्य के बारे में देख लें, यह सुमात्रा जो इंडोनेशिया है, कह सकते हैं जो द्वीप है, उसी पर स्थित एक साम्राज्य है। ये आपका ऐतिहासिक बैकग्राउंड है। इसके अलावा इसका जो शासनकाल है ये सातवीं से लेकर तेरहवीं शताब्दी के बीच में था। यह एक शक्तिशाली नौसेना बल वाला प्रमुख कह सकते हैं व्यापारिक साम्राज्य था। यहाँ पर खास तौर पे नेवी के संदर्भ में ये उस समय पावरफुल था। यही नहीं, इसने दक्षिण पूर्व एशिया के अधिकांश भागों पर भी शासन किया था। इस कारण से क्या है कि जो विजय साम्राज्य है वो खास तौर पे चर्चा का विषय बना हुआ है और इसी कारण से जो भारत सरकार है अपने ऐतिहासिक सांस्कृतिक महत्वों को और मजबूत करने के लिए इसका नाम अब बदल रही है। अगला टॉपिक है Mission Mausam. इससे जुड़ा हुआ कह सकते हैं कि एक मिशन स्टार्ट किया है सरकार ने और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इस मिशन को मंजूरी प्रदान कर दी है। जब से इस कह सकते हैं इस मिशन को मंजूरी प्रदान की गई है और इसके लिए एक बड़ा बजट भी सरकार ने लगभग कहें तो 2000 कितने का 2000 करोड़ बजट का एलोकेशन सरकार के द्वारा की गई है। और ख़ास तौर पे देखें कि आखिर किस कारण से सरकार ने इस Mission Mausam को प्रारंभ करने की मंजूरी दी है। तो देखिए, चरम जो मौसम है, यानी कह सकते हैं एक्सट्रीम जो क्लाइमेट जो वेदर हो सकता है, वैसे जो घटना है और जलवायु जो परिवर्तन है, क्लाइमेट चेंज है, उसके प्रभाव, उसकी भविष्यवाणी करना, इसके साथ उससे निपटने के लिए जो विभिन्न समाधान हो सकते हैं उस पर खास तौर से उस पर विचार करने के लिए, क्षमता वृद्धि करने के लिए इस मिशन को प्रारंभ किया गया है। इसके अलावा थोड़ा सा अगर इसके क्रियान्वयन की बात करें, रेगुलेशन की बात करें, तो पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत क्या है कि खास तौर पे तीन प्रमुख जो संस्थान हैं उनके द्वारा ये रेगुलेट होगा। जो पहला संस्थान है वो भारतीय मौसम विज्ञान विभाग है, दूसरा है भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान, तीसरा जो है वो राष्ट्रीय मध्यम अवधि मौसम पूर्वानुमान। तो ये तीन संस्थान इसे मूल रूप से रेगुलेट करेंगे। ये जो मिशन है ये समय एवं स्थानिक पैमाने पर, यानी इसमें क्या है कि टाइम और प्लेस दोनों को शामिल किया गया है। इसके आधार पर अत्यधिक सटीक तथा समय पर मौसम एवं जलवायु की जानकारी प्रदान करेगा। इससे कहें तो इसमें क्या है कि मानसून, वायु गुणवत्ता, चरम मौसम संबंधी जो घटनाएं हैं, साइक्लोन है, जो कोहरा है, ओलावृष्टि, वर्षा प्रबंधन के लिए मौसम हस्तक्षेप की जानकारी भी ये प्रदान करेगा और इस कारण से ये काफ़ी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। अब कोई भी मिशन प्रारंभ किया जा रहा है तो उसके उद्देश्य होंगे, उसके महत्व होंगे, उसके लाभ होंगे। अगर लाभों की चर्चा करें तो इस मिशन से अपने देश में जो कृषि सेक्टर है, आपदा जो प्रबंधन संबंधी जो विभिन्न समस्याएँ हैं या कह सकते हैं कि जो व्यवस्था है, इसके अलावा जो डिफेंस है, विमानन क्षेत्र है, ऊर्जा है, जल संसाधन एवं पर्यटन सहित कई सारे क्षेत्रों को लाभ होगा। जैसे उदाहरण के लिए बात करें, कृषि क्षेत्र में क्या है कि अपने देश में जो कृषि है वो खास तौर पे मौसम आधारित है। तो ये देखा जाता है कि कब आ, कह सकते हैं कि मौसम देर से आएगा, यानी जो मानसून है वो देर से आएगा, कब सूखा पड़ेगा, कब ज़्यादा ठंड पड़ेगा, कब ओला पड़ेगा। ऐसे अगर विभिन्न जानकारियाँ कृषकों को प्रदान की जाए तो उस हिसाब से ही अपने फसलों का वो चयन कर सकते हैं। उनकी बुवाई, उनकी कटाई, उनसे जुड़ी हुई जो विभिन्न गतिविधियाँ हैं उन्हें संचालित कर सकते हैं। तो इस तरह से क्या है कि ऐसे ही विभिन्न जो सेक्टर हैं उनको इस Mission Mausam का फ़ायदा मिल सकता है। यह शहरी नियोजन, परिवहन एवं पर्यावरण निगरानी जैसे क्षेत्रों में निर्णय की प्रक्रिया में भी सुधार करेगा। यह चरम मौसमी जो घटनाएँ हैं, जलवायु परिवर्तन के जो प्रभाव हैं, उन्हें बेहतर तरीके से निपटने में भी सक्षम बनाएगा। यह मौसम निगरानी, मॉडलिंग, पूर्वानुमान एवं प्रबंधन में अनुसंधान एवं विकास क्षमता को तेजी से विकसित कर सकता है। इस कारण से ये चर्चा में है। अगला टॉपिक है 200 हाथियों को मारने का जिम्बाब्वे का जो निर्णय है ये खास तौर पे चर्चा में है। इसलिए है कि जहां एक तरफ पूरे दुनिया भर में कह सकते हैं कि पर्यावरण संरक्षण की बात हो रही है, वहीं वन्य जीवों के लिए बहुत सारे कह सकते हैं सम्मेलन हो रहे हैं, उनके संरक्षण के प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि ये जो वन्य जीव हैं ये कहीं ना कहीं हमारे पर्यावरण के अभिन्न घटक हैं। लेकिन वहीं पर एक अफ्रीकी जो देश है वो क्या कर रहा है कि बड़े स्तर पे वन्य जीवों के मारने का निर्णय ले रहा है। इस कारण से ये न्यूज़ चर्चा में है। थोड़ा सा देखते हैं इस न्यूज़ के बारे में। तो क्या है कि भूख से पीड़ित लोगों को खिलाने के लिए जो अफ्रीकी देश है जिम्बाब्वे, इसकी वर्ल्ड लाइफ अथॉरिटी ने 200 हाथियों को मारने का निर्णय लिया है। खास तौर पे बात करें कि ऐसा निर्णय यहाँ की अथॉरिटी ने क्यों लिया है, तो जिम्बाब्वे में देखें तो वो चार दशकों से क्या है कि एक तरह से सूखा पड़ा है, वहाँ पर अकाल पड़ा हुआ है और इसी कारण से वहाँ पर जो फसलें हैं कह सकते हैं कि खाने की जो समस्या है वो बड़े स्तर पे कह सकते हैं कि देखने को मिल रही है। और इसी के समाधान के लिए जिम्बाब्वे की जो वर्ल्ड लाइफ अथॉरिटी है इसने हाथियों को मारने का एक निर्णय लिया है, जिसके द्वारा न एक तरफ यहाँ बढ़ती हुई जो हाथियों की जनसंख्या है उसको कंट्रोल किया जाएगा, बल्कि यहाँ पर जिम्बाब्वे के जो नागरिक हैं उन्हें भोजन भी उपलब्ध कराया जा सकता है। जिम्बाब्वे के जंगलों में पचपन हज़ार हाथियों को संभालने की क्षमता है, लेकिन इस समय यहाँ हाथियों की जो संख्या है वो चौरासी हज़ार से भी अधिक है।
अब मामला उठता है कि आखिर ये जो जिम्बाब्वे के द्वारा ये डिसीजन लिया गया ये कितना सही है, पर्यावरण के दृष्टिकोण से देखें तो ये कितना सही है गलत है, ये एक अलग मुद्दा है। लेकिन अभी यही स्थिति है जिसके बारे में हमने डिस्कस किया। अब थोड़ा सा यहाँ बात कर लेंगे किस देश की बात हो रही है, जिम्बाब्वे की बात हो रही है, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि इसकी जो भौगोलिक अवस्थिति है वो कहाँ पर है। तो देखिए इसके लिए क्या है कि आपको विश्व मानचित्र पर जाना होगा। उस मानचित्र में आपको कहाँ जाना है तो अफ्रीका कंटिनेंट में जाना है, अफ्रीका महाद्वीप में जाना है। यहीं पर जो बहुत सारे देश हैं और अफ्रीका कंटिनेंट के अगर साउथ में आएंगे तो सबसे लास्ट में आपको यहाँ साउथ अफ्रीका देखने को मिलेगा। इसके उत्तर में आप बढ़ेंगे तो एक छोटा सा देश देखने को मिलेगा। ये जो देश है ये चारों तरफ से स्थल से घिरा हुआ है और इसी कारण से ये क्या है कि ये लैंड लॉक्ड क्या है कंट्री है, ये एक स्थलबद्ध देश है। क्या है ये चारों तरफ से स्थल से घिरा हुआ है, इसलिए क्या है कि जिम्बाब्वे एक स्थलबद्ध देश है। इसकी जो सीमाएं हैं यहाँ पर कई सारे देश देखने को मिलेंगे। खासतौर पे अगर यहाँ पर देश देखेंगे तो आपको बोत्सवाना देखने को मिलेगा, साउथ अफ्रीका देखने को मिलेगा, इधर आएंगे तो मोजाम्बिक देखने को मिलेगा, जाम्बिया देखने को मिलेगा, नामीबिया देखने को मिलेगा। तो ये महत्वपूर्ण देश हैं जिनकी अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं जिम्बाब्वे से लगती है। अगर इसके राजधानी की बात करें तो जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे है। इसके अलावा यहाँ की जो करेंसी है वो जिम्बाब्वे डॉलर है, जे डब्ल्यू डी। यहाँ की जो करेंसी है उसे जे डब्ल्यू डी कहा जाता है। इसके अलावा यहाँ पर और भी कुछ महत्वपूर्ण भौगोलिक स्थितियाँ आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। जैसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कुछ प्लेटू भी देखने को मिलेंगे। ये देखिए आपको यहाँ पर एक पठारी क्षेत्र देखने को मिलेगा। यहाँ पर इधर आएंगे तो आपको माउंटेन क्षेत्र देखने को मिलेगा, माउंटेन न्यागानी देखने को मिलेगा। और इसी पर्वतीय क्षेत्र में जिम्बाब्वे का जो सबसे ऊंचा हाईएस्ट जो ऊंचाई वाला जो प्लेस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण नदियाँ आपको देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो एक जाम्बेजी नदी है, ये महत्वपूर्ण नदी है, ये पूरे अफ्रीका कंटिनेंट में लंबी जो नदियां हैं उनमें शामिल है। खास तौर पे ये जिम्बाब्वे की अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। इसके अलावा अगर साउथ में आएंगे तो अफ-, साउथ अफ्रीका और जिम्बाब्वे के बीच में एक लिम्पोपो नदी देखने को मिलेगी, ये भी इन दोनों देशों के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। इसके अलावा भी यहाँ पर कई सारी नदियाँ आपको देखने को मिलेगी, जैसे यहाँ पर मुनियाती रिवर आपको देखने को मिलेगी, यहाँ पर आएंगे तो सेब रिवर देखने को मिलेगी, यहाँ रुंदे रिवर देखने को मिलेगी। तो इस तरह से क्या है कि ये यहाँ की कुछ महत्वपूर्ण नदियाँ हैं। यहीं पर एक इसकी सीमा पर ही बड़ी झील आपको लेक करीबा देखने को मिलेगी। तो इस तरह से क्या है कि ये कुछ महत्वपूर्ण भौगोलिक अवस्थितियाँ हैं। इसके अलावा यहाँ पर इसके कुछ महत्वपूर्ण शहर हैं, जैसे सबसे जो महत्वपूर्ण शहर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा वो हरारे है, जो इसकी राजधानी है।
इसके अलावा अगर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो बुलावायो है ये भी यहाँ का एक महत्वपूर्ण कह सकते हैं कि आर्थिक रूप से सबसे महत्वपूर्ण सिटी है। तो इस तरह से हमने देख लिया कि आखिर जो जिम्बाब्वे है इसकी महत्वपूर्ण जो भौगोलिक स्थितियाँ हैं वे कौन सी हैं, और इस हफ्ते जो भी महत्वपूर्ण रूप से भूगोल पर्यावरण से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण न्यूज़ थे उनसे जुड़ी हुई जो महत्वपूर्ण जानकारी हो सकती है उस पर भी हमने चर्चा कर लिया। तो आज के एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में अगले हफ्ते की जो भी न्यूज़ होगी उससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण कह सकते हैं तथ्य हो सकते हैं उनके साथ आपके सामने हाजिर होंगे। तो आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।